सवाल हमारे पास दे रखा है, जर्नल एंट्री बोला गया है and open necessary account ledger same period के लिए and the account and 31 March every year. <clears throat> तो हम इसमें सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन की बात करने वाले हैं मेनली। जर्नल एंट्री हम बाद में करेंगे इसकी, पहले हम कैलकुलेशन और कितने साल के लिए बोला गया return out and useful life 5। तो चलिए चलिए सर पहले हम इसका डेप्रिसिएशन वैल्यू निकाल लें और बड़ा कर दें इसको। क्या कहता है क्वेश्चन में कि आपके बुक का है Salomon purchase a machine rupees 1 जनवरी 2016 में 1 लाख रुपए का। तो एक जनवरी, 1 जनवरी 2016 में कितने का खरीदा? 1 लाख का खरीदा है। Its estimated useful life 5 year and sir life 5 साल and scrap value 10,000, scrap value 10,000। Decide return of depreciation under straight line method, pass necessary journal. तो जर्नल अभी नहीं करेंगे हम, मैं बता दूंगा। वैसे 5 ईयर के लिए नेसेसरी अकाउंट बनाने हैं तो 5 साल के अकाउंट बना लेंगे, और अकाउंट जो क्लोज होता है हर साल 31 मार्च को होता है। तो एनुअल जो डेप्रीशिएशन निकलेगा that is depreciation क्या आएगा वो बता दें पहले। डेप्रीशिएशन आएगा 1 लाख माइनस 10,000, अभी फॉर्मूला लिखा था, डिवाइडेड बाय 5, तो आ गया 90,000 डिवाइडेड बाय 5, यानी सर 18,000 रुपए। एक साल का डेप्रीशिएशन है, याद रखिएगा। तो चलिए सर डेप्रीशिएशन कब लगेगा सर? 31/3/2016। कितने महीने का लगेगा? 3 महीने का लगेगा। तो सर 18,000 का अगर हम 3 महीने का निकालें तो कैसे निकालोगे? 3/12, और 3/12 कितना आता है हमारा? चार पैंतालीस सौ रुपए। कितने आ गए? 4500। तो पहले साल डेप्रीशिएशन लगेगा 4500। सर बैलेंस कितना आया? Nine five nine five five double zero. एक साल कंप्लीट। इसके बाद एक क्या डेट आएगा? 1/4/2016, फिर से 31/3/2017। अब डेप्रीशिएशन कितना लगेगा? अब तो पूरा ही लगना है पूरे साल का, that is 18,000, 18,000।
That is seventy five, seven five hundred. अब आएगा एक चार दो हजार सत्रह, दो साल हो गए, पांच साल तक करना है ये काम। इकतीस तीन दो हजार अठारह, फिर से अठारह हजार लग जाएगा। तो ये आ गया हमारा फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड। लो जी तीन साल हो गए, एक चार दो हजार अठारह, फिर लगेगा इकतीस तीन दो हजार उन्नीस, फिर से लगने वाला है अठारह हजार। फोर्टी वन फाइव हंड्रेड। लो जी चार साल हो गए, एक चार दो हजार उन्नीस, लास्ट लगना है इकतीस तीन दो हजार बीस, फिर से लग गया हमारा अठारह हजार, तो तेईस हजार पांच सौ। ये बच गया हमारा लास्ट बैलेंस। अब इसी को हमें लेजर में पुट करना है, तो लेजर देखिए कैसे बनेगा। लेजर देखिए, चलिए ये बन गया हमारा लेजर। दैट इज क्या था हमारे पास, मशीन, तो ऊपर लिखना है मशीनरी अकाउंट, पहले date, particular, amount, date, particular, amount, इस साइड डेबिट और इस साइड क्रेडिट, ठीक है, इस साइड डेबिट और इस साइड क्रेडिट। चलिए सर अब इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखो हमारा मशीनरी यानी ये कौन सा अकाउंट है हमारा, एसेट्स का अकाउंट है एक तरीके से। किसका अकाउंट है, एसेट्स। तो हमेशा याद रखना एसेट्स ना डेबिट साइड से हमेशा क्या होता है, प्लस होता है, और क्रेडिट साइड से क्या होता है, हमेशा माइनस। तो यहाँ पे क्रेडिट साइड से माइनस होगा और डेबिट साइड से प्लस होगा। याद रखना है प्लस होने का क्या कारण है, यानी कब कब हमारा डेबिट होगा। एक रीजन है जब हम क्या करेंगे सर, परचेज करेंगे तो हमारा एसेट्स बढ़ जाएगा। दूसरा रीजन क्या है सर, दूसरा जब हमें क्या होगा सर, प्रॉफिट होगा तो बढ़ेगा। सर बाय यानी क्रेडिट में लिखने के क्या कारण है, नंबर वन अगर आप डेप्रीशिएशन लगाओगे तो कम होगा। नंबर दो और अगर लॉस हो जाता है तो कम होगा। नंबर तीन अगर आपने बैंक से बेच दिया है यानी सेल कर दिया है तो ये तीन कारण घटने के हैं और दो कारण बढ़ने के हैं इसमें, ठीक है। तो चलिए पोस्टिंग करते हैं, कैसे करेंगे। तो हमने मशीनरी को खरीदा एक जनवरी, एक जनवरी दो हजार सोलह, एक जनवरी दो हजार सोलह। वर्ड जो लिखना है, लिखना है टू बैंक। क्या लिखना है सर? To bank. कितने का खरीदा? एक लाख। अब इकतीस तीन दो हजार सोलह बाय साइड में लगाओगे आप क्या सर? डेप्रीशिएशन। और सर डेप्रीशिएशन कितना लग रहा है पहले साल में? पैंतालीस सौ, पहले साल में पैंतालीस सौ, फर्स्ट ईयर कंप्लीटेड। इसके बाद टोटल करेंगे one lakh, one lakh by balance. बहुत बच्चे साइंस के भी होते हैं, उनको बेसिक क्लास देखनी होगी। तो अगर मैं बात करूं तो कैसे आया, एक लाख में से पैंतालीस सौ माइनस कर देंगे तो इकतीस तीन सोलह में कितने बचेंगे सर? Nine five five double zero. चलिए सर अब डेट आ जाएगा क्या, एक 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 चार सोलह। फिर से क्या आएगा, to balance, balance BD, that is BD में क्या आएगा हमारा nine five five double zero, ठीक है। फिर डेप्रीशिएशन लगेगा कब, इकतीस तीन, अब सत्रह आ जाएगा। बाय डेप्रीशिएशन कितना लगना है सर डेप्रीशिएशन, अब अठारह हजार लगेगा। लीजिए सर दो साल हो गए, नाइन फाइव फाइव डबल जीरो, इसके बाद नाइन फाइव फाइव डबल जीरो, अब आएगा बाय साइड में बैलेंस सीडी, अब आएगा सेवेंटी सेवन फाइव डबल जीरो। कब आ गया, इकतीस तीन सत्रह। आपको डेट का ध्यान लिखना है, अगर आपने डेट गलत डाला, फॉर्मेट गलत किया तो आपके मार्क्स बहुत ज्यादा कटेंगे, कम नहीं बहुत ज्यादा, तो इस बात का ध्यान रखना है। एक चार सत्रह टू बैलेंस बीडी, सर कितना आएगा, सेवेंटी सेवन फाइव हंड्रेड। इसके बाद इकतीस तीन अठारह बाय डेप्रीशिएशन, सर क्या आएगा डेप्रीशिएशन अगेन, तीन साल हो गए।
ये आ गया हमारा seventy seven five hundred, seventy seven five hundred. Again आएगा बाय बैलेंस सी डी, अब आएगा फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड, इकतीस तीन अठारह, अब आ जाएगा एक चार अठारह, to balance B D seven fifty nine. कितने साल हो गए? एक दो तीन साल हो गए। फिफ्टी नाइन, सॉरी फाइव हंड्रेड, इकतीस तीन उन्नीस बाय डेप्रीशिएशन, फिर आएगा अठारह, उसके बाद five hundred, fifty nine five hundred, अब आएगा बाय बैलेंस सी डी इकतीस तीन उन्नीस, कितने आ जाएंगे हमारे? इकतालीस हजार पाँच सौ। ये तो समझो प्रैक्टिस हो रही है कि अकाउंट में कैसे सीडी और बीडी बनाया जाए। एक चार उन्नीस to balance BD that is हमारा इकतालीस हजार पाँच सौ, इकतीस तीन बीस by balance by depreciation sir अठारह हजार, और लास्ट में बैलेंस बच जाएगा हमारे पास सर इकतालीस हजार पाँच सौ, इकतालीस हजार पाँच सौ और by balance CD that is आपके पास निकल के आया तेईस हजार पाँच सौ और इकतीस तीन बीस। तो ये लो, हमने लेजर में क्या करा, पोस्टिंग कर दिया। हमारे सवाल जो होंगे वो एक मशीनरी नहीं होगा, कई बार हम एक से ज्यादा मशीनरी की भी बात करेंगे। मशीनरी को बेचा भी जाएगा, खरीदा भी जाएगा, लॉस भी होगा, इस तरीके का। तो पहले फटाफट आप यहां तक नोट करिए स्टार्टिंग से। हाँ, तो स्क्रैप वैल्यू है तो वो तो जब लास्ट साल, कब सा, कितने साल बाद, पांच, हमने पांच का ही बनाया है। ओके, तो यहाँ पे क्या काम करना है, पांच साल डेप्रीसिएशन लग गया, उसके बाद इसको बेच दो उठा के, एक पॉइंट रह गया था, चलो कर देते हैं। इसके बाद इसको कर दो सोल्ड, और सोल्ड करोगे कितने में सर, स्क्रैप कितने, दस में। अब देखो थोड़ा चेंज हो जाएगा, ध्यान देना, तेरह हजार पांच सौ। तो चलिए यहां पे नेक्स्ट ईयर पास हो जाएगा।
इस साल भी बेच सकते हैं और चाहो तो अगले साल भी ले जाओ, अगले साल ले जाएं। चलो, हालांकि इसने पांच साल बोला है, हमने कर दिया। अगर हम इसको अगले साल ले जाएं तो कुछ भी चेंज नहीं है। एक चार दो हजार बीस टू बैलेंस बीडी कितने का, तेईस हजार पाँच सौ। अब यहाँ पे एक चार बीस में ही बाय क्या कर दोगे, बैंक से आपने सोल्ड कर देना है, बेच दिया। कितने का बेच दिया, दस हजार। और एक चार बीस में ही आपको बाय प्रॉफिट एंड लॉस से सर लॉस हो गया कितने का, सर लॉस हो गया तेरह हजार पाँच सौ और ये भी बन गया तेईस पाँच सौ और दोनों साइड क्या आ जाएगा हमारा तेईस पाँच सौ। ठीक है, ये चाहे तो हम ऊपर वाले कॉलम में भी कर सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं। ठीक है, क्लियर है। मैंने देखा नहीं था पांच साल, मुझे लगा दस का होगा, मैंने इसलिए पांच के बाद बाकी ऐसे दे रखा होगा तो ये करना होगा। सर एंट्री जेएफ का कॉलम नहीं बनाना, नहीं इसमें जेएल जेएलएफ का कॉलम बनाने की कोई आवश्यकता नहीं। Please explain the date concept. Date क्या होता है हमारा, हाउ फोर्टी फाइव हंड्रेड, ये रहा आपके पास हाउ फोर्टी फाइव हंड्रेड, क्योंकि ये थ्री मंथ का लगा है पहले, यहां से यहां तक मंथ देखोगे तो तीन महीने हैं, तो तीन महीने का फोर्टी फाइव हंड्रेड निकल के आ गया है। पहले एक बार नोट कर लीजिए, फिर आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखिए आप, कर लेंगे उसको दोबारा कर लेंगे। जिन बच्चों का इन्वेंट्री का एक इन्वेंट्री डाउट सेशन रख के उसको कर लेंगे हम। देखिए सर क्वेश्चन नंबर टू मैं आपको होमवर्क में देने वाला हूं। क्या कहता है क्वेश्चन में, एक मशीनरी खरीदा गया अप्रैल उन्नीस में पंद्रह हजार रुपए का, जिसका कॉस्ट इंस्टॉलेशन लगा था एक हजार और एक्सपेक्टेड स्क्रैप वैल्यू दे रखा है आपको एंड ऑफ द, कहता है value at the end of the work दो हजार एंड इसका लाइफ भी दे रखा है आपको, कितने दे रखा है life, working life will be दो हजार, लाइफ दिया ही नहीं। चलो machine account first two year, दो साल बनाना है, डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड और एसएलएम, और यहाँ पे रेट दे दिया। जब आपको रेट दे दिया ना तो स्क्रैप वैल्यू और आपको और अदर पॉइंट्स लाइफ का कोई काम नहीं है, रेट दे दिया। इसी को आपको क्वेश्चन को एक बार एसएलएम से दो सालों के लिए करना है, एक बार डब्ल्यूडीवी से दो सालों के लिए करना है। सिंपल सा रहेगा आपका पंद्रह हजार रुपए का मशीनरी, एक हजार रुपए इंस्टॉलेशन कॉस्ट हो जाएगा कितने का आपका ये सोलह, और दस परसेंट के रेट से डेप्रीशिएशन लगाओगे सोलह सौ, तो पहले साल बचेगा चौदह हजार चार सौ, फिर लगा दोगे आप सोलह सौ, जो बचेगा बच जाएगा। लेकिन डब्ल्यू डी वी में क्या करोगे आप सर, सोलह हजार पहले साल लगेगा सोलह सौ, चौदह हजार चार सौ और फिर लगेगा चौदह सौ चालीस और जो बैलेंस बचेगा बच जाएगा डब्ल्यू डी वी। बस इसको अकाउंट के अंदर आपको क्या करना है, प्लॉट करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन रहेगा आपका होमवर्क में।